नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि psoriasis की बीमारी में आपको क्या नहीं खाना है, क्योंकि जितने भी psoriasis के पेशेंट्स मेरे पास आते हैं उनका सबसे वाइटल क्वेश्चन ये होता है कि डॉक्टर साहब मैं खाने में क्या-क्या अवॉइड करूं। मेरा नाम डॉक्टर पंकज भारती है, मैं वेलनेस एक्सपर्ट हूं और पिछले 18 सालों में मैंने 2 लाख से भी ज़्यादा मरीजों का इलाज किया है। इसमें 20,000 से भी ज़्यादा ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको psoriasis था। अगर हम खाने की बात करें तो उसमें सबसे महत्वपूर्ण है कि हम milk और किसी भी तरीके के milk products को अवॉइड करना है। इसमें दूध, दही, मट्ठा, paneer, छेना और दूध से बनी हुई मिठाइयाँ। आप जो milk products में जो चीज़ खा सकते हैं वो desi ghee है। Desi ghee आपको अवॉइड करने को नहीं बोला जाता है, आप इसको जितना चाहें उतना खा सकते हैं। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण जो फूड में हमें अवॉइड करना है उसमें गेहूं और गेहूं से बनी हुई चीज़ें। उसमें गेहूं में जैसे जितनी भी चीज़ें बाज़ार में मैदा, मैदा आता है, बिस्किट आता है, पास्ता आता है, गेहूं की बनी हुई रोटी है। अगर आपको रोटी खाने का शौक़ है तो आप multigrain आटे की रोटी खा सकते हैं और उसके इंग्रेडिएंट्स में चेक कर लें कि उसमें wheat नहीं होना चाहिए। Soyabean आपको अवॉइड करना है, आपको मक्का अवॉइड करना है। अगर हम सब्जियों की बात करें तो इसमें बैंगन, टमाटर, शिमला मिर्च और आलू हैं। ऐसे लोग जो नॉन वेज खाते हैं वो सिर्फ chicken खा सकते हैं और chicken को भी पकाने में उनको refined oil नहीं यूज़ करना है, शुद्ध सरसों का तेल यूज़ करें और उसमें मैरिनेशन के लिए किसी भी तरीके के milk या milk products को अवॉइड करें। आपको एग, fish और red meat पूरी तरीके से अवॉइड करना है। आपको refined oils पूरी तरीके से अवॉइड करना है। और जो एक सबसे महत्वपूर्ण चीज़ मैं आपको बताने चाह रहा हूँ कि बाज़ार में वो सारी चीज़ें कोशिश कीजिए कि आप ना खाएं जो बाज़ार में पैक्ड या डिब्बा बंद चीज़ें मिलती हैं। सबसे ज़्यादा जो लोगों को परेशानी होती है वो wheat को और milk को अवॉइड करने में होती है। तो इसके पीछे एक साइंस है।
साइंस ने खोजा है कि एक सिंड्रोम होता है जिसका नाम है LEAKY GUT SYNDROME. तो व्हीट में जो gluten protein होता है और milk में जो casein protein होता है, जब हम milk या व्हीट खाते हैं तो ये इनमें पाए जाने वाले ये प्रोटीन हमारी इंटेस्टाइन में जाके वहाँ पे जो मेम्ब्रेन होती है जिसको हम म्यूकोज़ा बोलते हैं, तो वहाँ ये चिपक जाते हैं। इससे जो केमिकल सिक्रीट होते हैं तो हमारी जो म्यूकोज़ा है उसमें परफोरेशन हो जाता है और ये परफोरेट होके हमारे ब्लड में चले जाते हैं, जिससे हमारे शरीर में इन्फ्लेमेशन पैदा होता है। प्रैक्टिस में मैंने देखा है कि बहुत सारे मरीज़ जो मैंने ऊपर बताई हुई चीज़ें हैं उनको अवॉइड कर देते हैं तो उनकी psoriasis कम होने लगती है। और मैंने बहुत सारे मरीज़ ऐसे भी देखे हैं कि जो सिर्फ इन चीज़ों को अवॉइड करने से उनका psoriasis पूरी तरीके से ठीक हो जाता है। तो दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि अगर हम psoriasis का पूरा इलाज चाहते हैं और हम चाहते हैं कि हमारी psoriasis पूरी तरीके से ठीक हो जाए और ये दोबारा ना हो, तो सबसे पहले मैंने ये जो चीज़ें बताई हैं अवॉइड करने को, इनको खाने में पूरी तरीके से अवॉइड करें। एक बार जब psoriasis ठीक हो जाती है तो ज़रूरी नहीं कि मैंने जितनी चीज़ें ऊपर बताई हैं वो सारी चीज़ें आपको नुकसान करती हों। एक बार psoriasis ठीक होने के बाद फिर हम अपने भोजन में एक एक करके इनको खा के देखते हैं, इनको इनकॉर्पोरेट करते हैं दोबारा, और अगर उससे psoriasis नहीं बढ़ती है तो फिर हम उसको खाने को इसको अलाउ कर देते हैं। psoriasis के बारे में अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो स्क्रीन पे जो हमारी वेबसाइट आ रही है W W W dot psoriasis dot Dr Bharti's dot com, आप इस पे जाइए। इस पे आपको psoriasis के विषय में पूरी जानकारी मिलेगी और, और भी चीज़ें आपको पता चलेंगी psoriasis के बारे में कि आप किस तरह से पूरी तरह से होलिस्टिक ट्रीटमेंट को फॉलो करके psoriasis अपने जीवन से निकाल सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे इस वीडियो को शेयर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे भविष्य में आपको हमारे ज्ञानवर्धक वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें। Thank you.